हेलो गाइस, राधे राधे जी, मैं हूँ प्रियंका ढल। मेरे चैनल Veg Food Lover में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ड्राई फ्रूट लड्डू की रेसिपी। ये बहुत ही हेल्दी होते हैं और कमज़ोरी थकान को दूर करती हैं। ये विंटर स्पेशल रेसिपी है, आप भी ट्राई करके देखिए। हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल Veg Food Lover को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करती हैं ड्राई फ्रूट लड्डू की लड्डू को बनाना, जिसके लिए ले लिया है हमने बादाम। एक बादाम को दो से तीन टुकड़ों में हमने काट लिया है और ये काजू को भी हमने एक दो से तीन टुकड़ों में काट लिया है। ये ले लिया हमने खरबूजे की सीड। ये लिया हमने सूखा नारियल को कद्दूकस कर लिया है। ये लिया है हमने पंपकिन सीड। ये लिया हमने किशमिश वन बाउल। ये हाफ बाउल लिया हमने पिस्ता। पिस्ता को भी हमने काट लिया है दो दो पीस में। ये लिया हमने खसखस एक चौथाई कप। आधा कप लिया है हमने घी, देसी घी लिया था। और ये लिया हमने डेढ़ कप खर खजूर। अब हम एक लेंगे कढ़ाई, उसमें डाल देंगे एक चम दो चम्मच घी। उसमें डाल देंगे जो हमारे कटे हुए बादाम है वो डाल देंगे। उसे लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। ये अच्छे से मिक्स करते रहे, इसे हिलाते रहे ताकि जो हमारे बादाम है अच्छे से भुन जाए। अच्छे से भुन गया है हमारे बादाम। ये देखिए बादाम बहुत ही हेल्दी होते हैं, हमें सर्दियों में तो ज़रूरी ही खानी चाहिए। ये हमारी बॉडी को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। कि जो हमने बादाम को एक, एक बादाम को चार पीस में काट लिया था। आप चाहे तो ज़्यादा भी काट सकते हैं, जैसे आपको अच्छे लगते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करते रहे, इसे अच्छे से पकाना है यानी रोस्ट करना है। ये हो गया। अब इसमें हम डालेंगे काजू, जो कटे हुए काजू थे वो डालेंगे, उसे भी अच्छे से भूनेंगे। हमने दोनों को इसलिए इकट्ठा नहीं डाला था क्योंकि काजू जल्दी से भून जाते हैं, इसलिए हमने बाद में डाले हैं। इसे दोनों को अच्छे से रोस्ट करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे।
देखिए हमने जो काजू और बादाम है, उसे अच्छे से रोस्ट कर लिया है। इसे मिक्स करते रहे और चलाते रहे ताकि ये जो हमारे काजू बादाम है, सारे अच्छे से रोस्ट हो जाए। अगर हम हिलाएँगे नहीं तो वो एक साइड से पक जाएँगे और दूसरी साइड से पकेंगे नहीं। देखिए, घी आप अपनी मात्रा में डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। सामान की क्वांटिटी भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए हमने जो ये बादाम है, होने वाले हमारे रोस्ट। ये हमारे बादाम हो गया रोस्ट, अब इसे हम निकाल लेंगे, कढ़ाई से निकाल देंगे। अब हम लेंगे फिर से कढ़ाई, वही कढ़ाई उसमें डाल देंगे घी, उसे अच्छे से घी को गर्म कर लेंगे। यानी घी को अच्छे से मेल्ट कर लिया है हमने। अब इसमें हम डाल देंगे पंपकिन सीड, मेलन सीड, इन दोनों को डाल देंगे इकट्ठा। पंपकिन सीड बहुत ही हेल्दी होते हैं, इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम, फाइबर पाया जाता है, जो कि बोन्स में, बोन्स को हेल्दी रखता है। और इसे सर्दियों में तो ड्राई <clears throat> हेल्दी रखता है, सर्दियों में तो इसे ड्राई फ्रूट को ज़रूरी खाना चाहिए। इस तरीके से हम लड्डू की फॉर्म में खाएंगे तो आप इज़िली खुद भी खा सकते हैं और बच्चों को भी खिला सकते हैं। और हम इसे शुगर फ्री फ्री बना रहे हैं, यानी एक्स्ट्रा कोई शुगर नहीं डाल रहे इसमें, ना चीनी या गुड़ या मिश्री या शक्कर कुछ नहीं डालेंगे इसमें। अब इसमें हम लेंगे किशमिश और पिस्ता, इसको भी थोड़ा सा रोस्ट करेंगे, इसको ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे। किशमिश को और पिस्ते को हल्का सा ही रोस्ट करना है। ये हमारा हो गया रोस्ट। अब इसे हम निकाल देंगे। अब लेंगे कढ़ाई, इसमें एक चम्मच घी डालेंगे, उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे खसखस, इसे भी इसमें हम डाल देंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें हम डालेंगे जो सूखा नारियल होता है वो डाल देंगे। डेढ़ कटोरी हमने नारियल लिया है सूखा, उसे कद्दूकस करके इसमें डाल देंगे। चाहे तो आप डेसिकेटेड जो पाउडर मिलता है आप वो भी डाल सकते हैं, पर बेटर यही है कि आप यही डालें। ये हमारे इसमें जो ऑयल होता है वो हमारे स्किन के लिए और हेयर के लिए बहुत अच्छा होता है, इसलिए बेटर है कि आप यही नारियल, सूखा नारियल ही डालें। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर इसके कलर चेंज होते तक इसे रो भूनेंगे, अच्छे से भून लेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसे भूनेंगे।
खसखस भी हमारे बॉडी के लिए बहुत ही अच्छी होती है, बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। हमें घी कम लग रहा था, इसलिए हम एक चम्मच घी और डाल देंगे। इसे अच्छे से हिलाते रहेंगे, चलाते रहेंगे, ताकि जो ये नारियल है हमारा सूखा, वो जले ना। ये बहुत ही जल्दी पक जाता है, इसलिए इसमें थोड़ा सा घी डाला है ताकि ये जल्दी से जले ना। ये अच्छे से इसको मिक्स करते रहें। ये हमारा नारियल जो है और खसखस है, वो पकने ही वाली है। हाँ ये देखिए, ये पक गई है। अब इसे, इसका कलर भी थोड़ा ब्राउन हो गया है, इसलिए अब इसको भी निकाल देंगे हम। अब हम लेंगे एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे दो चम्मच घी, उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे, यानी अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। ये डाल दिया हमने घी दो चम्मच। अब इसमें हम डालेंगे खजूर। खजूर को हमने सॉफ्ट खजूर लिए थे, उसे ग्राइंडर जार में डाल के ग्राइंड कर लिया है। अगर आपके पास सॉफ्ट खजूर नहीं है, थोड़े ड्राई हैं, तो आप इसमें गर्म पानी करके उसमें थोड़ी देर भिगो के रख दीजिए और फिर उसे ग्राइंडर जार में डाल के ग्राइंड कर लीजिए और उसे अच्छे से थोड़ा सुखा लीजिए ताकि इसमें पानी होता है वो सूख जाए। अब इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे। ये ले लिया हमने एक परात, उसमें डाल देंगे सारा सामान जो हमने रोस्ट किया था, सारा सामान डाल देंगे और इन इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, ना तो हमने इसमें गुड़ डाला है, ना ही चीनी, ना शक्कर, ना चाशनी बनाने का झंझट है। बहुत ही आसानी से इन लड्डुओं को आप बना सकते हैं और बहुत ही हेल्दी होते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये। ये सारा सामान हम डाल रहे हैं इसमें। जो खजूर होते हैं उनके बहुत सारे बेनिफिट होते हैं, फाइबर बहुत ही ज़्यादा पाया जाता है इसमें, नेचुरल मीठा होता है। आप इसे किसी भी चीज़ में डालोगे तो आपके, आपको एक्स्ट्रा शुगर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये अपने आप में काफ़ी मीठे होते हैं और बहुत ही हेल्दी होते हैं। इससे हमारे लड्डुओं में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे सामान को, अच्छे से मिक्स करेंगे, स्पैचुला से ही मिक्स करेंगे। अभी ये बहुत गर्म है इसलिए हम हाथ से नहीं करेंगे। अभी हमारा ठंडा हो गया तो इसलिए हम हाथ से लड्डू बनाएंगे इसकी। छोटे बड़े जैसे आपको अच्छे लगते हैं उस आकार से आप लड्डू बना सकते हैं। ये देखिए कितना प्यारा लड्डू बन गया है, बहुत ही स्वादिष्ट है, देखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। आप इसे बनाकर स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होते हैं जल्दी से।
हमारे लड्डू बनकर तैयार हैं, स्वादिष्ट लड्डू बने हैं, बहुत ही अच्छे बने हैं। आप इसे बनाकर स्टोर करके भी रख सकते हैं। हमारी रेसिपी को ट्राई ज़रूर करके देखिए। अगर हम, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और दूसरों के साथ शेयर कीजिए। ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकन के बटन को भी दबाएँ। और हम फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी हैं। हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care, thanks for watching. Radhe Radhe ji.